जय गुरुदेव, जय श्री राम, राधे राधे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात कर रहे हैं शरीर में होने वाले दर्द पर। मैं जो भी औषधि बता रही हूँ, इसकी सभी सामग्रियाँ हमारे भारतीय घरों में हमेशा से प्रयोग में आती रही हैं। जैसे अजवाइन है, जीरा है। ये अजवाइन और जीरा अगर हम खाने में हमेशा शामिल करते हैं तो हमारे अंदर ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है। सौंफ है, इलायची है, काला नमक है, ऐसी बहुत सारी तरह की सामग्रियाँ हैं जो हम रसोई घर में प्रयोग में लाते हैं। तो ध्यान से इस दवाई के बारे में सुने, इस औषधि के बारे में सुने। किसी भी तरह का आपके शरीर में दर्द होगा, आप खा कर देखें, बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा आपको। करना क्या है, ध्यान से सुने। आप अजवाइन अजवाइन ले लें, जितना अजवाइन लेंगे उसका आधा जीरा लें और जीरे का आधा सौंफ। इन तीनों को अजवाइन, जीरा और सौंफ, जितना अजवाइन लेंगे उसका आधा जीरा और उसका आधा सौंफ, इन तीनों को भून लें। और भुनने के बाद जितना आप सौंफ लिए हैं, सौंफ का आधा इलायची और इन चारों चीज़ को पीस कर पाउडर बना लें और रात में एक चम्मच इस पाउडर को ले लें। खाना खाने के बाद एक चम्मच ये पाउडर लेकर पानी पी लें और सो जाएं। देखेंगे आपके शरीर के दर्द में बहुत राहत मिलेगा, बहुत आराम होगा। और ये मैं गारंटी के साथ कह रही हूँ कि शरीर में जैसा भी दर्द हो वो ठीक हो जाएगा। मैं इसी तरह की कुछ औषधियों के साथ भी आपसे मिलती रहूँगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कितना आराम मिला। Thank you इस वीडियो को देखने के लिए। फिर से एक बार कहूँगी, सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और शेयर करें।